Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you are doing well. Friend, this video is all about September gardening works. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट से कुछ काम दिखाऊंगी करके, जिसे आपको भी अपने garden में ज़रूर से ज़रूर अभी कर लेना चाहिए। और अभी इधर बारिश भी बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है। कल भी हमारे इधर लखनऊ में बहुत तेज़ बारिश हुई थी। तो कुछ मेरे ऐसे प्लांट हैं जो बहुत ज़्यादा बुशी हो गए हैं, जिनमें फ्लावरिंग भी होकर ख़त्म हो गई है, जिसमें से ये एक टिकोमा का प्लांट है। तो सबसे पहले अगर आपके plants बहुत ज़्यादा नीचे से बुशी हो गए हैं तो सबसे पहले आप किनारे के जितनी भी ब्रांचेज़ हों उनको कट कर दीजिए। उससे बेनिफिट ये होगा कि एयर का जो पैसेज होगा और इवन जो धूप होती है वो अच्छे से इनकी जड़ों तक पहुंचेगी। इस इन रिटर्न आपका प्लांट बहुत हेल्दी तरीके से ग्रो करेगा। इसके साथ साथ pruning इसलिए भी बहुत ज़्यादा इस समय ज़रूरी है क्योंकि बारिश के समय में ग्रोथ बहुत अच्छी खासी होती है प्लांट में। तो आपकी जो भी प्लांट इस तरीके से जो perennial प्लांट है उनकी आप pruning कर दीजिए। देखिए, मैंने flowers को भी हटा दिया क्योंकि कुछ एक flowers लगे हुए हैं और इसकी हैवी फ्लावरिंग अभी पिछले मंथ हो गई है। अब फिर से न्यू बैच ऑफ लीव्स निकलेंगी और फिर उन्हीं में ही बहुत ही खूबसूरत से flowers निकलेंगे। इधर मेरा ये आप रेन लिली का भी प्लांट देख सकते हो जिसमें बम्पर फ्लावरिंग हो चुकी है। तो अभी भी Monsoon का टाइम चल रहा है, तो इन plants की आपको इस समय बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम होता है। उसके साथ साथ पहले आप ये वीड वगैरह को जड़ समेत निकाल लीजिए ताकि ये दोबारा से ना निकले। और कई बार होता है कि रेन लिली इतनी ज़्यादा डेंस होती है, मतलब बहुत ज़्यादा अंदर से बुशी होती है कि आपको कुछ plants भी निकलते हुए दिखेंगे। जैसे आप ये देखो, यहाँ पे ये पीपल का प्लांट निकल रहा है, तो इसको भी मैं जड़ समेत ही निकालूंगी, नहीं तो आपका जो ये रेन लिलीज होंगे, इनके जो बल्ब्स होंगे वो ख़राब भी हो सकते हैं। और मेन प्लांट जो होगा ना फ्रेंड्स, जिससे आपको फ्लावरिंग चाहिए होता है, वो अच्छे से ग्रोथ नहीं पकड़ पाते हैं। तो आप इनको जड़ समेत निकालिए और अच्छे से हटा दीजिए। उसके बाद जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम आपको करना होगा रेन लिली पे, इस तरीके से आपको इसकी बिल्कुल हार्ड pruning कर देनी है। आपको इनका पूरा अच्छे से कट कर देना है ताकि अभी बारिश का टाइम है तो सिर्फ और सिर्फ इसमें बर्ड्स वगैरह ही निकलेंगे और बहुत अच्छे से हैवी फ्लावरिंग होगी। मैं कट करके आपको दिखा देती हूँ, आप देख सकते हो इतनी सारा इसका जो मैंने लीव्स हैं उसको हटा दिया है। तो यही काम आपको रेन लिलीज़ में कर लेना है कि अगर आपके रेन लिलीज़ में फ्लावरिंग होके ख़त्म हो गई तो उनको आप इस तरीके से हार्ड प्रून कर दीजिए। अगर आपने फ्रेंड पुरानी बर्ड लगे रहने दिया तो उसी में सीड फॉर्मेशन होना शुरू हो जाएगा, फिर आपको न्यू बैच ऑफ flowers नहीं मिलेंगे क्योंकि प्लांट अपनी एनर्जी डाइवर्ट कर देगा सीड पॉड्स बनाने में। तो अभी आपको ये काम नहीं करना है, जस्ट इसकी आप हार्ड pruning कर दीजिए, फिर से इसमें बहुत ही खूबसूरत से flowers निकलेंगे। इधर मेरे बोगनवेलियाज के भी प्लांट में pruning की रिक्वायरमेंट हो गई है क्योंकि फ्लावरिंग ऑलमोस्ट कुछ plants में ख़त्म भी हो गई। अगर निकल भी रहे हैं तो फ्रेंड्स, चूँकि मुझे ट्री लुक पसंद है तो इस वजह से मैं इनकी pruning टाइमली करते रहती हूँ। आप, आप ये ब्रांच देख सकते हो, ये पूरी वाइन की तरीके से बढ़ रही है। और आप लोग कई बार ये पूछते हो कि आपके plants इतनी खूबसूरत ट्री लुक ले लेते हैं लेकिन हमारे plants वाइन के तरीके से बढ़ रहे हैं, आप खुद भी देख सकते हो। इसी वजह से मैं करके भी आपको दिखा देती हूँ ऐसा नहीं है कि जो कंडीशन आपके प्लांट की वैसी कंडीशन मेरे प्लांट की नहीं होती है। बारिश के समय में स्पेशली बोगनवेलियाज के प्लांट वाइन के तौर पे बढ़ने लगते हैं। कुछ ऐसी वैरायटीज़ होती हैं, उनको आपको तुरंत का तुरंत हटा देना अगर आपको ट्री लुक चाहिए। तो मैं यहाँ पे flowers का लालच ना करते हुए मैं जो भी ब्रांच बिल्कुल वाइन के तौर पे बढ़ रही मैं उनको हटा दूँगी। तो अगर बोगनवेलियाज के प्लांट आपके वाइन की तरीके से बढ़ रहे हैं और आपको ट्री लुक चाहिए तो इस काम को आप रिलीजियसली फॉलो करते रहिए। जैसे ही आपको लगे कि ब्रांच बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी सी हो गई है, आप उसको कट कर दीजिए। फ्लावरिंग हो भी रही हो, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। आपको अभी और हैवी फ्लावरिंग आने वाले टाइम में अक्टूबर नवंबर में देखने को इस प्लांट में मिलेगी। आप ये देखिए, ये वाइट वाला है, ये भी पूरा वाइन के तरीके से बढ़ रहा है। अब इन प्लांट्स में plants में ऑलमोस्ट जो flowers खिले थे बहुत सारे झड़ भी गए और कुछ न्यू बैच ऑफ flowers भी निकल रहे हैं, लेकिन तब भी मैं इनकी pruning कर दूंगी। इसके साथ साथ आप अभी बोगनवेलियाज के प्लांट में हार्ड pruning भी कर दीजिए, क्योंकि बारिश के टाइम में नाइट्रोजन जो कि बारिश के पानी में मौजूद होता है उससे लीफी ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो भी शेप आपको देना है बिल्कुल आप बेझिझक दीजिए। जहाँ कहीं पे भी आपको दिख रहा है कि हार्ड pruning करने की रिक्वायरमेंट है, आप बिल्कुल कर दीजिए। आप देखिए ऑलमोस्ट मेरे सभी प्लांट में वाइन के तरीके से ब्रांचेज निकले, मैं सभी को कट कर दूंगी। अब इधर गुलाब में भी pruning की रिक्वायरमेंट है, तो आपकी जो देसी गुलाब है स्पेशली उसकी आप इस समय हार्ड pruning करिए। इंग्लिश रोजेज़ में आपको अभी हार्ड pruning नहीं करना है, इस चीज़ को आप नोटिस लिख लीजिए, क्योंकि कई बार लोग कर देते हैं कि बारिश का टाइम है तो हम अपने इंग्लिश जो रोजेज़ होते हैं उनकी भी हार्ड pruning कर दीजिए, कर दें, वो नहीं करना है आपको। देखिए जो देसी वैरायटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा हार्डी होती है, इसमें कहीं पे भी ग्राफ्टिंग वाला हिस्सा नहीं होता है। नीचे से भी आप प्रून कर दोगे तो न्यू ग्रोथ होगी, वो नीचे से ही निकलेगी, उसमें आपको वही सेम देसी गुलाब के flowers मिलेंगे। लेकिन इंग्लिश रोजेस की अगर आपने नीचे से जो ग्राफ्टिंग के पास से pruning कर दी या बहुत नीचे से कर दी तो कई बार ग्राफ्टिंग भी चली जाती है, और अभी आपको नहीं करनी है। ये सभी काम आपको फिफ्टीन जो अक्टूबर के बाद करनी है वो मैं करूँगी, तो आप लोग के साथ वीडियो भी ज़रूर शेयर करूँगी। और जो आपको एक काम ज़रूरी है करना इस समय, चूँकि बारिश का टाइम है तो वीक में एक बार गुड़ाई ज़रूर से ज़रूर करिए। अभी आज सुबह से मौसम खुल गया है तो उसी दिन करना जिस दिन बारिश नहीं हो रही है। ये कल शाम से रात तक हमारे यहाँ बारिश अच्छी खासी हुई है, तो इस वजह से मैं अब इसकी गुड़ाई कर दे रही हूँ, क्योंकि स्पेशली जो बोगनवेलियाज के प्लांट है उनमें फ्रेंड्स ये होता है कि मॉइस्चर उड़ जाना चाहिए, नहीं तो लीफी ग्रोथ और तेज़ी से होगी। बाकी सारे plants के भी आपको वीक में एक बार गुड़ाई ज़रूरी है करना। मैं बोगनवेलिया की इसलिए करके दिखा रही हूँ, मैं अभी आपको दिखा दे रही हूँ। इसमें देखिए ये प्लांट बहुत ज़्यादा रूट बाउंड है, आप देख सकते हो यहाँ से रूट्स वगैरह निकल रही हैं। तो गुड़ाई से एक बेनिफिट ये भी होगा कि अगर आपको अभी इसकी repotting नहीं करनी है तो थोड़ी बहुत जो रूट्स ऊपर में आती हैं वो आराम से गुड़ाई करने से आपकी एक तरीके से ट्रिम भी हो जाएंगी, हट भी जाएंगी। फिर आप लेटर ऑन जैसे ही मौसम थोड़ा सा और सही हो, बारिश ना हो रही हो, उस समय आप इसकी repotting वगैरह कर दीजिए। और मैं अभी repotting इसीलिए नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे इन्हें फर्टिलाइज़ भी करना होगा, और अगर मैं अभी गोबर की खाद या नीम खली डाल दूंगी तो ये सब छत में पूरा वो रिस्क के चली जाएगी और छत भी बेकार हो जाएगी, और इसके साथ साथ आपका जो fertilizer भी होगा वो भी बह जाएगा। तो जब मैं करूँगी वो काम मैं आपको ज़रूर से ज़रूर दिखाऊंगी। इधर आप मेरे अडेनियम के plants को देख सकते हो। इसमें आपको ये करना है कि फंजीसाइड आप थोड़ा सा ले लीजिए एक लीटर पानी में हाफ़ टी स्पून के बराबर आप अपने इन plants को अच्छे से फंजीसाइड जो वाटर होगा उससे आपको स्प्रे कर देना, ताकि आपके प्लांट में बारिश के समय में ये प्लांट बहुत ज़्यादा प्रोन होता है फंगस को लेकर। तो ये वाला काम आपको हर पंद्रह दिन में एक बार करना और उस दिन करना है जिस दिन धूप निकली हो। बारिश लगातार हो रही हो तो नहीं कर दीजिएगा, नहीं तो एक्स्ट्रा आप मॉइस्चर देंगे तो आपके plants का जो कोडेक्स होगा वो रॉट हो जाएगा। धूप निकल रही हो उसी दिन आपको ये काम करना है। इस चीज़ को आप ज़रूर से ज़रूर ध्यान में रखिएगा। इसके साथ साथ आप अपने अदर plants में भी जो ये फंजीसाइड वाटर जो होता है हमने मिला के बनाया है, स्पेशली रोज़ प्लांट में भी आप ज़रूर से ज़रूर स्प्रे कर लीजिए। ये भी प्लांट बहुत ज़्यादा प्रोन होता है फंगस वगैरह को लेकर, इसमें स्केल्स हैं, माइट्स का अटैक होता है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और इंग्लिश रोजेज में सिर्फ आपको इस समय जो भी स्पेंट flowers हैं उनको ज़रूर से ज़रूर रिमूव कर दीजिए, क्योंकि इनमें भी पेस्ट अटैक हो जाता है। फिर बारिश का जो मॉइस्चर होता है, पानी पड़ता है, तो एक्स्ट्रा मॉइस्चर की वजह से इसमें मिली बग्स हो गया, माइट्स हो गया, बहुत सारे कीड़े मकोड़ों का अटैक होता है। तो बस ये काम आपको करना है। और नीम ऑयल का भी स्प्रे आपको पंद्रह दिन में एक बार ज़रूर से ज़रूर कर लेना है, इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा। और इधर आपको एक काम करना होगा, जो भी इंग्लिश रोजेज़ में इस तरीके से सकर्स निकलते हैं उनको हटा दीजिए, क्योंकि ये यही काम आपको स्पेंट flowers और सकर्स हटाइए, बाकी कुछ आपको इंग्लिश रोजेज़ में नहीं करना है। और इधर ये आप मेरे मॉस रोजेज़ के भी प्लांट देख सकते हो, जिसमें बर्ड्स फिर से निकल रही थी, लेकिन मैंने अब इनकी pruning कर दी है, क्योंकि जो पुरानी ग्रोथ थी वो बहुत ज़्यादा अजीब सी भी हो रही थी, उसमें जो येलो पिगमेंटेशन सा दिख रहा था, तो इस वजह से मैंने उसको हटा दिया ताकि इसमें जो अच्छी सी ग्रीन ग्रोथ निकल के आए। और अभी भी इसका आने वाले टाइम में फ्लावरिंग का टाइम आराम से ये टिल ऑटम तक फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करेगा। तो जस्ट आपको इसकी pruning कर देनी है और थोड़ा सा फंजीसाइड पाउडर जो होगा इसकी सॉइल में मिला देना है। तो फ्रेंड्स, आज जो भी काम मैंने आपको करके दिखाया है वो काम आप ज़रूर से ज़रूर अपने plants में भी करिएगा, ताकि आपको भी इसका बेनिफिट मिल सके। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.